हेलो फ्रेंड्स, एकदम मुँह में घुल जाने वाले सॉफ्ट तिल और मावे के लड्डू ना तो कड़क होंगे और न ही बिगड़ेंगे। तिल खोया के लड्डू एकदम परफेक्ट बनेंगे। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए Makar Sankranti के सबसे स्पेशल और हर घर में बनाए जाने वाले til ke laddu। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। ये देखिए मैंने एक कढ़ाई लिया है, आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं, नॉन स्टिक या एल्यूमिनियम की। इसमें मैं डालूँगी 2 कप तिल। आप चाहे तो धुले धुले हुए तिल भी ले सकते हैं या फिर बिना धुले हुए भी ले सकते हैं। और गैस की फ्लेम हम रखेंगे मीडियम टू स्लो। हमें तिल को हाई फ्लेम पे नहीं सेकना है, क्योंकि अगर हम हाई फ्लेम पे सेकेंगे तो हमारे तिल जो हैं वो कड़वे हो जाएँगे। और 2 से 3 मिनट के लिए ही हमें इनको रोस्ट करना है। जैसे ही हमारे तिल थोड़े से फूलने लगेंगे और थोड़ी सी खुशबू आने लगेगी तो समझ लीजिए कि हमारा तिल हो चुका है। मैंने इसमें थोड़ा सा बिने, बिना धुले हुए तिल भी ऐड किए हैं, इसलिए आपको थोड़े से कलरफुल से लग रहे हैं। ये देखिए, और हम इसको थोड़ा सा चलाते जाएँगे ऐसे ही धीरे धीरे करके। ये देखिए 2 से 3 मिनट हो चुके हैं और मैंने गैस की फ्लेम कर दी है ऑफ। और इसके बाद भी हम 1 सेकंड के लिए इसको चलाते रहेंगे। और अभी हम लेंगे एक प्लेट और जो हमारे तिल हैं उनको हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए, और 2 से 3 मिनट के लिए हम ठंडा होने के लिए इनको छोड़ देंगे। उसके बाद हम इनको करेंगे ग्राइंड मिक्सी में। ये देखिए मैंने एक जार ले लिया है और जार में हम तिल को डाल देंगे। उसके बाद हम इनको पीस लेंगे। तिल को हमें बहुत ज़्यादा बारीक या फिर बहुत मोटा नहीं रखना है, थोड़ा सा दरदरा सा रखना है, बिल्कुल हल्का। ये देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है, मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए तिल में थोड़ा सा ऑयल रहता है तो मिक्सी में थोड़ा सा चिपक जाता है, कोई बात नहीं है, तो हम स्पून की हेल्प से उसको बराबर कर लेंगे। ये देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ आपको, इस तरह का मिक्सचर चाहिए हमें। और अभी हम लेंगे एक बड़ा सा बर्तन और जो हमारा तिल का मिक्सचर है उसको हम एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए तिल थोड़ा सा अंदर चिपक गया है तो उसको हम स्पून की हेल्प से निकाल लेंगे। तिल में पहले से ही थोड़ा सा ऑयल रहता है। ये देखिए पूरा मिक्सचर जो है मैंने बर्तन में निकाल लिया है और अभी हम स्पून की हेल्प से जो ये इसमें गोले से बने हुए हैं उसको हम बराबर कर लेंगे। और अभी हम ऐड करेंगे इसमें बूरा। मैंने कुल मिला के इसमें 3 कप बूरा ऐड किया है, 2 कप मैं अभी ऐड करूँगी और 1 कप मैं इसमें बाद में ऐड करूँगी। और 1 चम्मच हम लेंगे elaichi powder और 3 टेबल स्पून हम लेंगे काजू और 3 टेबल स्पून ही लेंगे हम बादाम। आप चाहे तो अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, और 1 कटोरी लिया है मैंने मावा जो मैंने घर में ही बनाया है। और स्पून की हेल्प से हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसको हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें थोड़ा दबा दबा के मिक्स करना है इसको फ्रेंड्स।
सर्दियों हमें til ke laddu, तिल की पपड़ी और मूंगफली के चिक्की वगैरह सभी हमें खाना चाहिए, क्योंकि ये सर्दियों में बहुत अच्छे होते हैं और थोड़ी सी इनमें गर्माहट भी रहती है। ये देखिए हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। ये देखिए मैंने चेक किया है तो इसमें थोड़ा सा मीठा कम है तो मैंने एक कप और ऐड कर दिया है। कुल मिला के मैंने तीन कप ऐड किया है पूरा और थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे हम इसको। मैं थोड़ा सा मीठा ज़्यादा भी खाती हूँ। ये देखिए और बनाएंगे हम लड्डू। हाथ में थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और उसको गोल गोल घुमाएंगे और इस तरह से हमें सभी लड्डू को बना लेना है। ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, देखिए कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। आप चाहे तो इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं जो आपको अच्छे लगते हैं। ये देखिए मैं आपको दूसरा लड्डू भी बना के दिखाती हूँ। हमारे यहाँ बहुत ठंड है फ्रेंड्स, कल भी थोड़ी सी नेटवर्क की प्रॉब्लम हो रही थी और आज भी थी, इसी की वजह से मैं कल वीडियो नहीं डाल पाई। ये देखिए दूसरा लड्डू भी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है और अभी मैं एक और लड्डू और बना के दिखाती हूँ आपको। ये लड्डू बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है इसमें और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। और आप इनको दस से पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं। मैंने तो डिब्बा भर के बनाया है। ये देखिए परसों संकट चतुर्थी थी तो मैंने गणपति जी को इन्हीं लड्डू का भोग लगाया था। ये देखिए मैंने सभी लड्डू बनाकर बिल्कुल तैयार कर दिए हैं और अभी मैं आपको दिखाती हूँ पास से कि हमारे लड्डू जो हैं कितने सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए कितने बढ़िया बने हैं ना, बिल्कुल भी कड़क भी नहीं हुए हैं और बहुत ही बढ़िया बने हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सिंपल है इसको बनाना। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आएगी तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you, bye, जय माता।